हे फ्रेंड्स, तो बात करते हैं द flash film की आई हुई रूमर के बारे में, जिसमें सबसे बड़ी कंफर्मेशन तो जेम्स गन की तरफ से यही दी गई है कि इस फिल्म में हम बेसिकली डीसी के पूरे यूनिवर्स का रिबूट देखने वाले हैं, या फिर कहूँ एक ऐसा बूम जो पूरे डीसी के यूनिवर्स का फेस ही बदल देगा। और उस फेस की शुरुआत असल मायने में सुपरमैन लेगेसी फिल्म से की जाएगी। और उसके पहले जो कोई भी सीरीज रिलीज हो रही है उसे तो आप समझ ही सकते हो कि फैंस के मनोरंजन के लिए बनाया जा रहा है कि डीसी के यूनिवर्स में सब कुछ अलग होना शुरू हो चुका है। बाकी यहाँ ब्लू बीटल और एक्वामैन जैसी फिल्म भी इस लिस्ट में शामिल है, जो रिबूट के बाद भी अपने स्टैंड को काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग रखेगी अगेन जेम्स गन के अकॉर्डिंग। लेकिन अब जो चीज नहीं है वो है कई सारे एक्टर्स, जिस पर मैं कंप्लीट ब्रेकडाउन पहले ही अपने मेन चैनल पर बनाकर आपको दे चुका हूँ। लेकिन अब इस रिपोर्ट से अगेन रूमर के ही थ्रू कुछ और एक्टर को भी निकालने की कंफर्मेशन निकल कर आई है, जिसकी कंफर्मेशन दी डायरेक्ट वाले कर रहे हैं। और उनके अकॉर्डिंग इस फिल्म से अगर किसी का टाटा बाय बाय सबसे पहला होगा तो वो है सुपर वुमेन, यानी कि साशा केल, जो इस यूनिवर्स के बाद डेफिनेटली जेम्स गन के फ्यूचर प्रोजेक्ट या फिर कहूँ सुपर गर्ल की फिल्म में नहीं दिखेगी, क्योंकि जेम्स गन के अकॉर्डिंग उन्हें साशा इस रोल में बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं लगती और ना ही उनकी स्टोरी टेलिंग में उनका कैरेक्टर बिल्कुल भी फिट बैठता है। यानी यहाँ पर भी बात हेनरी कैविल की ही तरह निकल कर आई है, जिसमें अब दूसरे नाम की बात करें तो नो डाउट आपने गेस भी कर लिया होगा कि ये नाम माइकल कीटन के Batman का है, जिनकी एंट्री असल मायने में एक्वामैन 2 फिल्म में होने वाली थी, लेकिन बाद में डिले कई सारे चेंजेस की वजह से उनका पहला ही अपीयरेंस उनका लास्ट होगा। जिन सब का पूरा पैकअप बनाकर ये फिल्म कई सारे सोर्सेस और जेम्स गन की कंफर्म के अकॉर्डिंग सुपर हीरो के यूनिवर्स की बनाई गई अब तक की सबसे बेस्ट फिल्म मानी जाएगी। अब उनकी इस बात का पता तो फिल्म देखने के बाद ही चलेगा कि असल में जेम्स गन की बात में कितना ज्यादा दम है। यानी अब बनती है आपकी भी राय जो आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं, क्योंकि अब वक्त है शॉर्ट को यहीं पर खत्म करने का। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्द ही दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.